क्या आपको पता है कि cold drinks की bottle पूरी बरी हुई क्यों नहीं होती और बारत में एक ऐसी जगा जहां जाने के लिए पाकिस्तान का विजा लगता है और आखिर प्लैन में थर्मोमेटर ले जाना बेन क्यों है ऐसे ही shocking fact के लिए हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहना fact no.5 क्या आपने कभी सोचाए कि एक बिच्चू पे अगर UV लाइट गिरा दी जाए तो क्या होगा और जैसा कि आप देख सकते कि एक बिच्चू पे UV लाइट गिराए तो वो नीले रंका हो गया और ऐसा इसलिए होता है कि एक बिच्चू के शरीर पर बहुत सारे chemicals पाये जा होता है और प्लैन होता है वो aluminum का बना होता है और हम सब लोग चांते कि mercury और aluminum का reaction कुछ इस तरीके से होता है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं अगर प्लैन में थर्मोमेटर गलती से तूट जाए तो ए प्लैन क्रेश भी हो सकता है इसलिए प्लैन में क्यों चलते है इसका एक रिजन है अगर प्लैन में कोई emergency आ जाए तो उससे समुद्र में land नहीं करा सकते इसकी वज़े से यह प्लैन जमिन वाला ही रास्ता चुनते है और इसलिए प्लैन प्रसंदमासागर के उपर से नहीं उड़ते तरसल हम सब लोग जानते कि कोल्ड रिंग्स की बोटल बनने के बाद उससे अलग-अलग जगह में बेजी जाती है जिसकी वज़े से वहां अलग-अलग तापमान से गुजरना पड़ता है जिसमें अगर ज्यादा ठंडा तापमान हो तो बोटल सिकूट जाती है और ज्यादा गरम तापमान हो तो बोट सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो मिलते हैं यह अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ